मंडल रेल अस्पताल की OPD सेवा बाधित कर करमचारियों का हंगामा DRM पर करमचारी के कपड़े उतरवाने कारो धनबाद रेल मंडल की मंडल रेल अस्पताल में करमचारियों ने जम कर हंगामा किया यही नहीं OPD सेवा भी बाधित कर दी गई रेल अस्पताल में कारिरत अटेंडनेंट करमचारियों के द्वारा ये हंगामा किया जा रहा है करमचारी बेहत आक्रोशित है करमचारियों के द्वारा DRM के उपर कारवाई की मांग की जा रही है करमचारियों ने DRM के उपर गंभीर आरोप लगाए है एटेंडेंट के साथ DRM के द्वारा किये गए अभध्र वैवार और बज सलूकी के कारण करमचारियों में आक्रोश है वहीं ADRM आशी चाव मौके पर पहुँच कर करमचारियों को समझाने की कोशिश में जुटे हैं करमचारियों का कहना है कि गुरुवार को DRM के एक महिला रिष्टदार इलाज कराने के लिए अस्पताल पहुँचे थे डॉक्टर के चेंबर के बाहर अटेंडेंट बसंत उपाध्याई अपनी ड्यूटी पर तैनात थे DRM के रिष्टदार चेंबर में चपल पहन कर घूस रहे थे जिसे अटेंडेंट बसंत उपाध्याई द्वारा रोका गया बसंत के द्वारा चपल उतारने का उन्हें अनुरोद किया गया इसके बाद वो डॉक्टर से मिलने के लिए चले गए डॉक्टर से ट्रीट्मेंट कराने के बाद वो वापस DRM ऑफिस गये DRM ऑफिस से बसंत उपाध्याई को बुलाया गया बसंत उपाध्याई DRM ऑफिस पहुँचे करमचारियों का अरोप है कि DRM ऑफिस में बसंत को प्रताडित किया गया है बसंत के द्वारा चपल उतारे कह जाने पर उसके कपड़े तक उतरवाए गए है करमचारियोंने बताया कि इस घटना के बाद पिडिद बसंत उपधाय डिप्रेशन में चले गए है उनके द्वारा घटना की जानकारी करमचारियों को दी गई उनके डिप्रेशन में चले जाने के करण तबियत काफी खराब हो चुकी है उन्हें इलाज के लिए रेल अस्पताल भी लाया गया जिसके बाद डॉक्टर के द्वारा बहतर इलाज के लिए दूसरे अस्पताल में रिफर कर दिया गया है बसंद IIT ISM के समीब के रहने वाले हैं बही मौके पर पहुँचे ADRM आशिर ज्जा ने कहा कि मामले की कोई साक्ष नहीं है फिलाल करमचारियों के द्वारा रेल अस्पताल की OPD सेवा बाधित कर दी गई है उसे सुचारू करने की कोशिश की जा रही है अपना यह लगाए है अज गाड़ी तो कुछ जानता नहीं वहां क्या हुआ लेकिन मतलब कुछ ना कुछ एक्षन लिया गया है स्टाफ पर ना कुछ यह है वह यहां कुछ वेलफेरेस एक्टिविटीज के लाई थे जो यहां से पता चल पा रहा है कि चपल फुलने की बूला गया था तो और तो कुछ ऐसा नहीं लेकिन हम देख रहा हम तो इन लोग से मिलने है सरी है ऐसा है काम अभी रूके हुए इसके तो आया है कि कम से काम सुरू हो जाए कम से जो मारे लवे स्टाफ उनका प्रिमेटर सुरू हो जाए मताब ओपीडी में चली हम देखते हैं ठेक लिए वह क्या ना में उनका बसंत उपध्या उनको डेंटल में कल ड्यूटी मिला था वहाँ पर बोर्ड में टंगा हुआ है कि आदेश का पालन करना है कि चपल जुता बाहर खोल के ही अंदर जाना है इनको बोल रही थी क्या ना में बसंत उपध्या को हमारे स्टाफ है वो उनको बोला गिया कि जो भी पेसेंट अंदर आएंगे उनको चपल जुता खोल के अंदर लाना है तो वो क्या किये वही बोले तो उनको मालूम नहीं था बसंत उपध्या को कि उनको मालूम नहीं था कि मतलब यहीं डियारम की मिसियस है तो वो बोले कि चपल खोल के अंदर जाए बस यही थोड़ी सी बात के लिए आज हम लोग को यह धारना देना पड़ा है उनके साथ यही हुआ है हम लोग को जो CMS सहाब है वो मेरे स्टाप को ले जाके अपना गारी में बठाके ले गाए वहाँ DRM ओफीस क्योंकि उपर से आ jadi कि आज हमलोग को आदेस का पालन को करते हुए और हम लोग को लंगा किया जाएगा तो बताइए सर अभण low-k WAY साथ अतिया जब लोग आधेस का पालन जब कर रहे हैं तो हम लोग साथ इतना बड़ा आचार क्यों किया गिया आज इसा हुआ कर लेडिस के साथ में भी कपड़ा खोलवा दिया जागा तो बताये हम लोग को इज़त करेगा कि जयसा हम लोग साथ का आदेस है कि जो डेंटल में या आख वाली मैडम के पाथ जो भी जाता है वहां हम लोग चपल खोलके यह उनको अंदर जाने के लिए कोई भी पेशेंट हैं तो हमारे जो साथी हैं वो बोले कि मैडम आप चपल खोल के अंदर जाइए तो पता नहीं था अभी हम लोगों पता चल रहा है कि नाम हम लोगों को नहीं पता हैं अगर डियारेम साहिब की वाइप तो इसलिए इनको हुआ कि हमारे सब्सक्राइब जो है उनको आदेश हुआ वहां से कि उनको लेकर आया जाए हमारे जो सीमस हैं जो डील चौरसिया साहिब वह यहां से लेकर गए और उनका कपड़ा खोल वाया गया अगर उनका कपड़ा खुला तो पूरा डिपार्टमेंट हम लोग मेडिकल पूरा डिपार लंगा क्या गया अभी आप देख सकते हैं कि उनका क्या इस्थिति है अगर उनको अभी कुछ हो जाता है तो उनके परिवार को कौन देखता है ऑक्सिजन लगा हुआ है बीपी देखिए अभी 200-200 जा रहा है अब यह चीज को देख सकते हैं इसी जी खराब है बोलिए यह में अगर उनको कुछ होता है तो उनके परिवार को कौन देखने जाएगा और वो आज हम पांच साल से यहां नौगरी कर रहें मगर उनके जैसा आदमी हम लोग अभी ऑस्पिटल में नहीं देखे